Hello everyone, I am Smriti Sinha here and welcome back to our channel Science Zone. Today you follow, tomorrow we lead. और आप ये चैनल के लिए नए हो तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। यदि आपने हमारे पहले वीडियोस मिस कर दिए हैं तो आप ऊपर दिए हुए आई बटन पे क्लिक कर सकते हो। आपको हमारा Telegram ग्रुप ज्वाइन करने में इंटरेस्ट है तो नीचे दिए हुए लिंक जो डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आप हमारा Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। और जो आज का टॉपिक है जो हम पढ़ने वाले हैं आज, वो है elements of group 1 and group 2। ये टॉपिक नंबर 8 है जो Maharashtra state board syllabus standard 11 से है। इस टॉपिक में ये सारे सब टॉपिक्स कवर करने हैं, जिनमें से पहला सब टॉपिक हमने कवर कर लिया है। यदि आपने वो वीडियो मिस किया है तो ऊपर दिए हुए आई बटन पे क्लिक करके आप ये पहले का वीडियो देख सकते हो। आज जो हम देखेंगे वो है alkali metals and elements of group 2। तो इस ये वाला जो पार्ट है एक्चुअली ये थोड़ा बड़ा सा पार्ट है, तो इस ये इस पार्ट को मैंने दो सब पार्ट में डिवाइड किया है। तो आज हम फर्स्ट हाफ कवर करेंगे और सेकेंड हाफ हम आने वाले वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं alkali metals and elements of group 2। तो आपको पता होगा Alkali metals मतलब ग्रुप 1 एलिमेंट्स। तो ग्रुप 1 एलिमेंट्स को हम कहते हैं Alkali metals और Group 2 एलिमेंट्स को कहेंगे हम अल्कलाइन अर्थ मेटल्स। तो ये दोनों जो एलिमेंट्स हैं ग्रुप 1 और Group 2 के एलिमेंट्स को आज हम कवर करेंगे। तो पहले आपको ये समझना होगा कि ग्रुप 1 और Group 2 दोनों भी left side of periodic table में प्रेजेंट होते हैं। तो पीरियोडिक टेबल जैसे ही स्टार्ट होता है उसके लेफ्ट साइड में ये दोनों ग्रुप प्रेजेंट है, ग्रुप 1 एंड Group 2। और ये जो ग्रुप्स हैं ग्रुप 1 एंड Group 2, इनमें जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होता है वो एनएस सबशेल में घुसता है। तो जो भी एनएस सबशेल होगा उसमें ही लास्ट इलेक्ट्रॉन घुसेगा। तो पहले वाले जो भी एलिमेंट होगा उसके इसमें 1s में घुसेगा, सेकंड वाले एलिमेंट के लिए 2s में, थर्ड वाले के लिए 3s में, सो ऑन। तो लास्ट इलेक्ट्रॉन कहाँ घुस रहा है? एस सबशेल में। इसलिए हम इन एलिमेंट्स को कहेंगे एस ब्लॉक एलिमेंट्स।
ग्रुप वन के जो एलिमेंट्स हैं, जो ग्रुप वन में एलिमेंट्स हैं, जो पीरियोडिक टेबल में हैं, वो है, पहला है हाइड्रोजन, फिर लिथियम, फिर है सोडियम, फिर पोटेशियम, फिर रुबिडियम, फिर सीजियम एंड फ्रांसियम। तो ये सारे एलिमेंट जो है वो ग्रुप वन के हैं। ये ग्रुप वन के एलिमेंट्स में यदि आप हाइड्रोजन को छोड़ दे, हाइड्रोजन को छोड़ के बाकी सारे लिथियम से लेके फ्रांसियम तक सारे को हम कहते हैं Alkali metals. ठीक है, हाइड्रोजन एक स्पेशल क्लास है क्योंकि हाइड्रोजन की प्रॉपर्टी कुछ ग्रुप वन से मिलती है और कुछ ग्रुप सेवनटीन जैसे कि हैलोजन से, इसलिए वो थोड़ा सा अलग है। बट हाइड्रोजन को छोड़ के बाकी सारे ग्रुप वन के एलिमेंट्स को हम कहते हैं कलेक्टिवली Alkali metals. जो ग्रुप वन के दो एलिमेंट्स हैं, जो है सोडियम एंड पोटेशियम, ये दो elements actually sixth and seventh most abundant elements में से एक है। ठीक है, तो सोडियम इस अर्थ पे सिक्स्थ मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट है और potassium seventh most abundant element. इस अर्थ क्रस्ट पे ये दो एलिमेंट सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। नेक्स्ट है फ्रांसियम। ये एक्चुअली जो ये सबसे लास्ट एलिमेंट है इस ग्रुप वन का, एक्चुअली ये ज्यादा नहीं पाया जाता नेचर में। इसका ये रीजन है क्योंकि ये रेडियो एक्टिव है और इसका जो हाफ लाइफ पीरियड है वो बहुत छोटा है। अब मैं ये समझा देती हूँ, रेडियो एक्टिव मतलब कोई भी एलिमेंट जो रेडिएशंस पास करेगा, मतलब रेडिएशन छोड़ेगा। अब वो जो एलिमेंट है वो रेडियो एक्टिव है, मतलब वो रेडिएशंस दे रहा है एनवायरनमेंट में। रेडिएशन देने के वजह से वो छोटा-छोटा होते जा रहा है क्योंकि वो कुछ पार्ट अपना देते जा रहा है और एक समय आएगा जब वो गायब ही हो जाएगा, इसलिए फ्रांसियम गायब हो जाता है। शॉर्ट हाफ लाइफ पीरियड मतलब वो बहुत जल्दी रेडिएशन छोड़ता है, मतलब उसको जो बड़े से इतना जो भी अमाउंट है उससे हाफ होने में उसको बहुत कम टाइम लगता है, मतलब वो बहुत, उसका जो लाइफ टाइम है वो बहुत स्मॉल है, इसलिए ये नेचर में ज्यादा नहीं पाया जाता। अब हम मूव करते हैं Group 2 की तरफ। तो Group 2 में जो एलिमेंट्स हैं पीरियोडिक टेबल में वो है beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium and radium. तो ये जो सेवन एलिमेंट्स हैं वो Group 2 में बिलोंग करते हैं पीरियोडिक टेबल में। इन एलिमेंट्स को हम कलेक्टिवली कहते हैं अल्कलाइन अर्थ मेटल्स। तो Group 2 के एलिमेंट जो हैं उन्हें हम कहते हैं अल्कलाइन अर्थ मेटल्स। और ये एलिमेंट्स एक्चुअली जो रॉक्स है उनमें पाया जाता है एज मिनरल्स। ये जो भी एलिमेंट्स है beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, radium, ये सारे एलिमेंट्स एक्चुअली मिनरल के फॉर्म में रॉक में पाए जाते हैं और इसलिए इन्हें हम अल्कलाइन अर्थ मेटल्स कहते हैं।
बट इनमें से जो एलिमेंट्स हैं मैग्नीशियम और कैल्शियम, वो सबसे ज्यादा अर्थ क्रस्ट में पाया जाता है, बट रेडियम वो इजीली नहीं पाया जाता। और रेडियम वन ऑफ दी वो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है जो मैडम क्यूरी ने ढूंढा था। तो आपको याद रखना होगा ग्रुप वन से सबसे ज्यादा पाया जाने वाला एलिमेंट कौन है, sodium and potassium. Group two में से मैग्नीशियम एंड कैल्शियम। नेक्स्ट है electronic configuration of elements of group one and group two. तो जो जनरल आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है ग्रुप वन एलिमेंट्स का वो है one S one, while group two elements का है टू एन एस टू। तो ग्रुप वन एलिमेंट का जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, एन एस वन। तो जो भी एलिमेंट्स है ग्रुप वन का, उसका लास्ट जो ऑर्बिटल होगा उसमें एस ऑर्बिटल में एक ही इलेक्ट्रॉन होगा, और जो Group 2 का है उसके लास्ट एस ऑर्बिटल में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन होगा। अब ये जो एस इलेक्ट्रॉन्स हैं वो बहुत लूजली हेल्ड होते हैं इन एलिमेंट्स में, ग्रुप वन में भी Group 2 में भी ये जो एस इलेक्ट्रॉन्स है वो बहुत लूजली हेल्ड है, मतलब न्यूक्लियस उन्हें टाइटली हेल्ड नहीं करता। इसके वजह से इन्हें निकाल देना, ये लास्ट इलेक्ट्रॉन को निकाल देना बहुत ईजी है। और जैसे ही इलेक्ट्रॉन्स लूज हो जाएँगे वो बन जाएँगे मेटल आयंस। जैसे Na एक इलेक्ट्रॉन लूज करके बना देगा Na प्लस, और ये इलेक्ट्रॉन निकालना बहुत ईजी है। इसलिए ये एलिमेंट्स फ्री स्टेट में नेचर में कभी नहीं पाए जाते। एक्चुअली बहुत ही कम, मतलब बहुत ही कम पाए जाएँगे, ना के बराबर, क्योंकि इनमें से इलेक्ट्रॉन जल्दी से लूज हो जाएगा और ये आयंस बन जाएँगे। तो ये है electronic configuration of group one element. तो ये पहला है हाइड्रोजन, जिसका सिंबल H है, उसमें एटॉमिक नंबर वन है और उसके जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वन एस वन और ये वन एस वन। नेक्स्ट है लिथियम। लिथियम है एल आई, एटॉमिक नंबर थ्री। यदि कंडेंस फॉर्म में इसका आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखे तो लिथियम के सबसे करीब है नोबल गैस हीलियम, इसलिए हीलियम टू एस वन, या फिर इसे पूरे फैला के लिखना है तो ये है one S two two S one. Next है सोडियम, जिसका एटॉमिक नंबर इलेवन है, उसका है नियॉन थ्री एस वन। नेक्स्ट है पोटेशियम, जिसका एटॉमिक नंबर नाइनटीन है, उसका है आर्गन फोर एस वन। नेक्स्ट है रुबीडियम, फिर उसका है क्रिप्टॉन फाइव एस वन। सीजियम <coughs> जिसका एटॉमिक नंबर फिफ्टी फाइव है वो है xenon six S one and francium eighty seven atomic number R N seven S one. तो आप देखोगे हाइड्रोजन में लास्ट इलेक्ट्रॉन वन एस में घुस रहा है, लिथियम में टू एस में एंड सो ऑन लास्ट वाले में सेवन एस में। तो ये सेवन पीरियड्स में है, हाइड्रोजन फर्स्ट पीरियड में, लिथियम सेकंड में, सोडियम थर्ड में और सो ऑन फ्रांसियम सेवेंथ पीरियड में। और इस तरह से उनके एन एस ऑर्बिटल में, एस ऑर्बिटल में लास्ट इलेक्ट्रॉन घुस रहा है और उनमें सिर्फ वन ही है, मतलब इनका जनरल कॉन्फ़िगरेशन है एन एस वन, और इसलिए ये सारे एलिमेंट्स बिलोंग करते हैं ग्रुप वन को।
नेक्स्ट है ये जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है फॉर Group 2, जिसमें फर्स्ट एलिमेंट है बेरिलियम जिसका एटॉमिक नंबर है 4, उसका condense form of electronic configuration है हीलियम 2s2। नेक्स्ट है मैग्नीशियम, उसका एटॉमिक नंबर है 14, उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है नियॉन 3s2। नेक्स्ट है कैल्शियम जो है 20, आर्गन 4s2, फिर है स्ट्रॉन्टियम जो है 38, जो है क्रिप्टॉन 5s2। नेक्स्ट है बेरियम जो एटॉमिक नंबर 56 है, मतलब जियोन 6s2, और रेडियम जिसका एटॉमिक नंबर 88 है वो है रेड, रेडियम 7s2। यदि आप देखोगे सिमिलरली एज योर 1s, मतलब ग्रुप 1 की तरह ही ये Group 2 में भी जो लास्ट इलेक्ट्रॉन है वो एस ऑर्बिटल में ही घुस रहा है, बट Group 2 में एक एलिमेंट कम है। Group 2 में सिर्फ 6 एलिमेंट्स होते हैं और पीरियड नंबर 2 से शुरू होते हैं, तो 2 से शुरू होके 7 तक है, इसलिए यहाँ पे 1s वाला कोई एलिमेंट नहीं होता, यहाँ डायरेक्ट शुरू होता है 2s से, फिर 3s, 4s, 5s, 6s and 7s। और ये है आपका Group 2 एलिमेंट्स जिनके जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है ns2। नेक्स्ट है trends in atomic and physical properties of element group 1 and Group 2, मतलब ग्रुप 1 और Group 2 में क्या कॉमन फिजिकल प्रॉपर्टीज में दिखता है। तो आपको याद रखना होगा Alkali metals मतलब ग्रुप 1 के मेटल्स वो होते हैं सिल्वरी व्हाइट एंड सॉफ्ट। सारे Alkali metals जो है वो सारे आपके हैं सिल्वरी व्हाइट और वो सॉफ्ट इन नेचर होते हैं, सोडियम पोटेशियम सब। ये क्यों होता है? क्योंकि उनका एटॉमिक साइज बड़ा है और इसलिए इन एलिमेंट्स का डेंसिटी क्या है, लो है। ग्रुप 1 एलिमेंट्स का एटॉमिक साइज क्या है, बड़ा, और उसकी वजह से उनकी डेंसिटी क्या है, लो है। ये सारे एलिमेंट्स इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट्स हैं। ग्रुप 1 के सारे एलिमेंट्स क्या हैं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव इन नेचर। नेक्स्ट है अल्कलाइन अर्थ मेटल्स, जिन्हें हम Group 2 के नाम से जानते हैं। ये मेटल्स भी सिल्वरी व्हाइट, लस्ट्रस और सॉफ्ट होते हैं, बट आपको यहाँ पे याद रखना है ये मेटल सॉफ्ट हैं बट ग्रुप 1 के मेटल से हार्ड है। तो सबसे सॉफ्ट कौन है? ग्रुप 1 का मेटल्स और फिर Group 2 के मेटल्स। ये भी स्ट्रांगली इलेक्ट्रोपॉजिटिव इन नेचर होते हैं, बट इनकी electropositivity Alkali metals that is group 1 के मेटल से कम होती है। तो आपको यहाँ क्या क्या याद रखना है कि Alkali metals हो या अल्कलाइन अर्थ मेटल्स, दोनों भी सिल्वरी व्हाइट है और सॉफ्ट है, बट Alkali metals ज्यादा सॉफ्ट है, अल्कलाइन अर्थ मेटल्स कम सॉफ्ट है।
ग्रुप वन के एलिमेंट्स साइज में बड़े हैं इसलिए उनकी डेंसिटी लो है। Group 2 के एलिमेंट्स में वैसा कोई खास फर्क नहीं है। नेक्स्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी की बात करें तो ग्रुप 1 के एलिमेंट्स ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव है और Group 2 के एलिमेंट्स कम इलेक्ट्रोपॉजिटिव है। वैसे भी मेटल्स हमेशा इलेक्ट्रोपॉजिटिव इन नेचर होते हैं, ग्रुप 1 और Group 2 में हमेशा मेटल्स है और इसलिए वो लोग इलेक्ट्रोपॉजिटिव ही है। अब हम बात करते हैं ग्रुप 1 के। ग्रुप 1 के हम इसके बारे में जो प्रॉपर्टीज है उनके बारे में, तो lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium and francium. अब इनके एटॉमिक रेडियाई देखोगे तो जैसे जैसे हम पीरियड में नीचे मूव करते हैं तो एटॉमिक रेडियस क्या होता है, बढ़ता जाता है। आपको पता है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल उस चैप्टर में मैंने एक्सप्लेन किया है। जैसे जैसे आप पीरियड्स में नीचे, सॉरी ग्रुप में नीचे की तरफ जाओगे तो एटॉमिक रेडियस बढ़ता जाता है क्योंकि एक और शेल ऐड होता जाता है। सेम थिंग आयोनिक रेडियस के लिए भी होगा, वो भी बढ़ता जाएगा। डेंसिटी ऑफ कोर्स बढ़ता जाएगा। आयोनाइजेशन एंथैल्पी अब कम होता जाएगा। आपको याद रखना पड़ेगा कि एटॉमिक रेडियस, आयोनिक रेडियस और डेंसिटी ग्रुप में नीचे की तरफ मूव करते हुए इंक्रीज होती है, बट आयोनाइजेशन एंथैल्पी डिक्रीज होती है, क्योंकि आयोनाइजेशन एंथैल्पी मतलब लास्ट इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए एनर्जी या वैलेंस इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए एनर्जी। जैसे जैसे आपका मॉलिक्यूल का या एटम का साइज बढ़ता जाएगा, वो उसका लास्ट इलेक्ट्रॉन, उसका लास्ट इलेक्ट्रॉन क्या होगा, न्यूक्लियस से दूर जाता जाएगा। न्यूक्लियस से दूर जाएगा तो इनके बीच में जो अट्रैक्शन है वो कम हो जाएगा, जिससे ये लास्ट इलेक्ट्रॉन निकालना इजी हो जाएगा, कम एनर्जी प्रोवाइड करना पड़ेगा, मतलब आयोनाइजेशन एंथैल्पी डिक्रीज होता जाएगा। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात करें तो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव लिथियम है। एक्चुअली पूरे पीरियोडिक टेबल में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रो पॉजिटिव एलिमेंट जो है वो है लिथियम, ठीक है। फिर लिथियम से और नीचे मूव करोगे तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती जाएगी। नेक्स्ट है मेल्टिंग पॉइंट। मेल्टिंग पॉइंट में ऊपर से नीचे तक कम होते जाता है। यदि अबंडेंस की बात करें तो अबंडेंस डिपेंड करता है इनके इस पे। अब नेक्स्ट है Group 2 elements. Group 2 elements में सेम थिंग आप देखोगे, क्योंकि Group 2 में भी जैसे ही ग्रुप में आप नीचे की तरफ मूव करोगे एटॉमिक रेडियस बढ़ेगा, आयोनिक रेडियस भी बढ़ेगा, डेंसिटी भी बढ़ेगा, बट आयोनाइजेशन एंथैल्पी कम होता जाएगा, ठीक है। और ये Group 2 के एलिमेंट्स में एन एस टू मतलब दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन, इसलिए यहाँ पे दो आयोनाइजेशन एंथैल्पी है। पहला आयोनाइजेशन एंथैल्पी पहला इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए और second ionization enthalpy second electron निकालने के लिए, तो ये भी सेकंड आयोनाइजेशन एंथैल्पी भी कम होता जाएगा। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑब्वियसली कम होता जाएगा, मेल्टिंग पॉइंट भी कम होता जाएगा।
तो ओवरऑल क्या हो रहा है? ओवरऑल ये हो रहा है कि यूनिपॉजिटिव आयंस जो है एलिमेंट्स ऑफ ग्रुप वन, उनको है इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन। मतलब सोडियम जो एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा तो बन जाएगा Na प्लस, और ये सोडियम Na प्लस को है इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन, क्योंकि अब उसमें जो Ns का इलेक्ट्रॉन था वो निकल गया, जो अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स बच गए हैं वो कंप्लीटली फिल्ड शेल है, इसलिए अब इनमें कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं बचा। यूनिपॉजिटिव मतलब एक ही पॉजिटिव वाला आयन, तो ग्रुप वन में सिर्फ एक ही पॉजिटिव वाला आयन बनता है जिसमें कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होता, और इसलिए ये ग्रुप वन के यूनिपॉजिटिव आयंस वाले मेटल्स हमेशा डायमैग्नेटिक होते हैं। डायमैग्नेटिक कब दिखाएंगे वो प्रॉपर्टी? जब उनमें एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, और डायमैग्नेटिक होने की वजह से वो कलरलेस है। सिमिलरली Group 2 के डाइवैलेंट एटम्स, तो Group 2 में जैसे बेरिलियम है वो दो इलेक्ट्रॉन लूज करके बनता है Be2 plus, तो उसने वैलेंस शेल के अपने दोनों इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए, उसके वजह से अब ये Be2 plus को आ गया वापस इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन, क्योंकि उसने दोनों वैलेंस इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए, अंदर के जितने इलेक्ट्रॉन वाले बचे हैं उनमें इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन है और वो कंप्लीटली फिल्ड है, और इसलिए वापस उनमें कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, और इसलिए इनके कंपाउंड्स भी डायमैग्नेटिक है एंड कलरलेस है। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होने की वजह से डायमैग्नेटिक और कलरलेस। लिथियम और बेरिलियम, लिथियम है ग्रुप वन का, बेरिलियम है Group 2 का, ये दोनों भी बहुत छोटे साइज के होते हैं और उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई है। फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो Group 1 एंड Group 2 के एलिमेंट्स एक प्रॉपर ट्रेंड फिजिकल प्रॉपर्टी में दिखाते हैं। जैसे एटॉमिक रेडियस दोनों में ऊपर से नीचे की तरफ बढ़ता जाएगा, आयोनिक रेडियस बढ़ता जाएगा, आयोनाइजेशन पोटेंशियल घटता जाएगा, तो फिक्स ट्रेंड दिखाते हैं दोनों भी। अब हम बात करें इन जनरल, पूरा जो टेबल अभी हमने देखा था उसको समराइज करें तो एटॉमिक रेडियस और आयोनिक रेडियस और density, atomic radius, ionic radius और डेंसिटी, ये दोनों भी ग्रुप में ऊपर से नीचे की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। आयोनाइजेशन एंथैल्पी और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ये दोनों भी ग्रुप में ऊपर से नीचे की तरफ घटते जा रहे हैं, और ये दोनों भी ग्रुप के एलिमेंट्स में high negative value of standard reduction potential है, मतलब ये गुड रिड्यूसिंग रिएजेंट्स की तरह यूज किए जा सकते हैं। अब कुछ क्वेश्चन है, उन्हें आपको सॉल्व करना है। तो पहला है, sodium forms ionic compound having formulae NaCl, NaH, Na2CO3, explain. तो आपको एक्सप्लेन करना है सोडियम ऐसे ही आयोनिक कंपाउंड्स क्यों बनाता है, ठीक है। तो उसके लिए आपको पहले ये कंपाउंड्स को आयोनिक फॉर्म में लिखना होगा, क्योंकि आयोनिक कंपाउंड्स है। तो Na plus Cl minus, NaH, Na plus H minus. अब यहाँ पे 2Na है तो 2Na plus और CO3 पे 2 माइनस चार्ज होता है तो CO3 minus. तो आप तीनों भी केस में देखोगे तो आप देखोगे कि Na के पास एक ही पॉजिटिव चार्ज है, तीनों केस में Na के पास क्या है, एक ही पॉजिटिव चार्ज, मतलब Na अपना एक ही इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है। Na अपना एक ही इलेक्ट्रॉन क्यों लूज करता है? क्योंकि उसको अपना electronic configuration inert gas neon के बराबर लाना है, क्योंकि सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, नियॉन 3s1। यदि उसने अपना ये एक ऐसे इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया तो नियॉन का इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन बन जाएगा, जो इनर्ट गैस है, स्टेबल है, उसमें एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, और इसलिए सोडियम बहुत इजीली अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज करके हाईली स्टेबल बन जाता है, जो कि नियॉन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पा लेता है। और इसलिए ये सोडियम का आयोनाइजेशन एंथैल्पी या आयोनाइजेशन पोटेंशियल बहुत कम है, उसको बहुत कम एनर्जी लगता है अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज करने के लिए और Na plus form करने के लिए। ये Na plus highly stable है क्योंकि इसका electronic configuration neon gas inert gas के बराबर है, और इसलिए सोडियम ज्यादातर नेचर में इस फॉर्म में मिलता है, सॉल्ट्स फॉर्म में इसको एक्चुअली बोलोगे, जहां पे वो सॉल्ट के फॉर्म में रहेगा और उसका electronic configuration inert gas neon के बराबर है। नेक्स्ट है एक्सप्लेन द ऑब्जर्व्ड वैल्यूज, ये और ये वैल्यू दिया हुआ है of first ionization enthalpy of sodium and magnesium. तो सोडियम और मैग्नीशियम के दोनों के फर्स्ट आयोनाइजेशन एंथैल्पी दिए हुए हैं और आपको कंपेयर करके बताना है सोडियम का कम क्यों, मैग्नीशियम का ज्यादा क्यों। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की तरफ मूव करें तो सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है नियॉन 3s1 और मैग्नीशियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है नियॉन 3s2। अब ड्यूरिंग फर्स्ट आयोनाइजेशन, मतलब फर्स्ट इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो ताकत लगती है सोडियम और मैग्नीशियम से, वो ताकत को हम कहेंगे फर्स्ट आयोनाइजेशन पोटेंशियल। तो सोडियम से एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो वो Na plus plus electron बन जाएगा, मैग्नीशियम से एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो Mg plus plus electron बन जाएगा। अब सोडियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज करके, अभी अभी हमने देखा था कि वो कैसे बन जाएगा, नियॉन से आइसो इलेक्ट्रॉनिक, मतलब उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नियॉन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बन जाएगा। नियॉन एक इनर्ट गैस है, हाईली स्टेबल है, इसलिए Na plus भी हाईली स्टेबल हो जाएगा। ठीक है, हाईली स्टेबल होने के लिए उसको एक इलेक्ट्रॉन लूज करना था और वो बहुत इजीली लूज कर देता है क्योंकि अब उसको स्टेबल होना है, इसलिए जो सोडियम है उसका फर्स्ट आयोनाइजेशन पोटेंशियल बहुत ही लो होता है। बट मैग्नीशियम की बात करें, मैग्नीशियम के वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन है ns2, 2, दो इलेक्ट्रॉन है और ये दोनों भी इलेक्ट्रॉन मैग्नीशियम में पेयर्ड होते हैं, ठीक है। अब पेयर्ड होने की वजह से क्या होता है, अब यदि आपको सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन इसमें से निकालना है, मतलब फर्स्ट आयोनाइजेशन पोटेंशियल ग्रुप 2 में, तो आपको एक ही इलेक्ट्रॉन निकाल के आपको बनाना है यूनी पॉजिटिव Mg प्लस, तो आपको इस पेयरिंग को तोड़ना होगा। इस पेयरिंग को तोड़ने के लिए आपको एक्स्ट्रा एनर्जी प्रोवाइड करनी होगी जिससे ये इलेक्ट्रॉन वैलेंस शेल से अनपेयर्ड हो जाए और एक इलेक्ट्रॉन लूज हो जाए और अब मैग्नीशियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाए neon three S one. But neon three S one of course stable नहीं है क्योंकि ये सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, सोडियम स्टेबल नहीं था इसलिए तो उसने Na प्लस बनाया, और इसलिए ये वाला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मतलब uni positive ion of Mg plus वो एक्चुअली स्टेबल नहीं है क्योंकि कोई इनर्ट गैस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं है और वो ऐसे भी स्टेबल नहीं बन रहा, ऊपर से अनपेयर्ड आपको करना है दो पेयर्ड वाले इलेक्ट्रॉन को, उसके लिए आपको एक्स्ट्रा एनर्जी प्रोवाइड करनी है, इसलिए first ionization enthalpy of Mg जो है वो ज्यादा है Na से। Next, what is oxidation state of Na in Na2O2? तो Na2O2, O2 जब भी आए तो आपको याद रखना है वो परऑक्साइड है। परऑक्साइड मतलब होता है O2 2 माइनस। <coughs> ये कंपाउंड इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है क्योंकि इस पे कोई भी चार्ज नहीं दिया हुआ है, मतलब ये न्यूट्रल कंपाउंड है। तो इस केस में आपको ऐसे लेना है, यहाँ पे तो कुछ टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है बट मैं इसको सॉल्व करके दिखाती हूँ। जो Na2 है एक्चुअली वो क्या है, 2 इंटू एक्स, क्योंकि मुझे Na का नहीं पता, प्लस O2 माइनस का मुझे पता है वो है माइनस टू इक्वल टू जीरो, क्योंकि पूरे मॉलिक्यूल पे जीरो चार्ज है। तो ये क्या हो गया, two x equals to two, therefore x equal to plus one. इसलिए Na2O2 में उसका जो Na का चार्ज है वो है प्लस वन। नेक्स्ट है the atomic radii of Na, potassium and magnesium, ये दिया हुआ है आपको। एक्सप्लेन द डिफरेंस, आपको बताना है ये तीनों में ऐसा एटॉमिक रेडियाई में डिफरेंस क्यों है। तो सोडियम और पोटेशियम जो है एक दूसरे के नीचे ही प्रेजेंट है, ग्रुप 1 में एक ही ग्रुप को बिलोंग करते हैं, एक दूसरे के नीचे प्रेजेंट है। अब पोटेशियम है larger, larger valence shell than sodium, क्योंकि आपको पता है ग्रुप में जैसे आप नीचे मूव करते जाओगे जो नंबर ऑफ शेल वो बढ़ता जाएगा और उसके वजह से उसका एटॉमिक रेडियस बढ़ता जाएगा, और इसलिए अब पोटेशियम सोडियम के नीचे है इसलिए उसका वैलेंस शेल बड़ा है सोडियम से, और इसलिए एटॉमिक रेडियस ऑफ पोटेशियम, और इसलिए क्या है, atomic radius of potassium is larger than sodium.
बट अब सोडियम और मैग्नीशियम को कंपेयर करें तो सोडियम और मैग्नीशियम सेम पीरियड को बिलोंग करते हैं, मतलब वो इधर सेम पीरियड में है, इसलिए यहाँ पे उनमें same number of valence shell है, क्योंकि हर एक पीरियड में सारे एलिमेंट्स के बाद equal number of valence shell होता है। बट न्यूक्लियर चार्ज मैग्नीशियम का लार्ज है, क्योंकि पहले सोडियम आता है, पहले सोडियम आता है और फिर मैग्नीशियम आता है, तो मैग्नीशियम का न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा है सोडियम से, बट वैलेंस शेल का नंबर सेम है। तो न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा होने की वजह से क्या हो रहा है, सो मैग्नीशियम अपने लास्ट इलेक्ट्रॉन को ज्यादा स्ट्रांगली पकड़ पा रहा है, और मैग्नीशियम अपने लास्ट इलेक्ट्रॉन को ज्यादा स्ट्रांगली पकड़ने के वजह से वो लास्ट इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ ज्यादा पुल कर रहा है, जिससे उसका शेल अंदर की साइड खींचा जा रहा है, जिससे उसका एटॉमिक रेडियस छोटा हो रहा जा रहा है एज कंपेयर टू सोडियम। और इसलिए पोटेशियम और सोडियम के एटॉमिक रेडियस में, मतलब पोटेशियम बड़ा है और सोडियम और मैग्नीशियम में एटॉमिक रेडियस में सोडियम बड़ा है। And that's all for today, thank you. आपके पास कोई डाउट है, कोई कमेंट है, कोई सजेशन है, आप मुझे askyourdoubts04@gmail.com पे बता सकते हो। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मुझे थम्स अप दीजिए, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। और जाने से पहले, happiness held in the seed, happiness is held in the seed, happiness shared is the flower. And that's all for today. Thank you. Stay tuned.